akola twenty four news, एक कदम भ्रष्टाचार के खिलाफ।
akola twenty four news में मैं नेहा शेख आपका स्वागत करती हूँ।
अकोला जीएमसी में बच्चों के वार्ड में टॉयलेट बाथरूम का पानी नन्हे बच्चों के वार्ड तक पहुंच रहा है। ये गंदगी के कारण बच्चों के स्वास्थ्य को धोखा निर्माण हो रहा है, जिसकी ओर अस्पताल का कोई ध्यान नहीं है। स्थानीय अकोला सरकारी वैद्यकीय महाविद्यालय तथा सर्वोपचार अस्पताल में गंदगी का आलम देखने को मिल रहा है। परिसर में जिधर देखो उधर गंदगी ही गंदगी नजर आती है। हालांकि सरकारी अस्पताल प्रशासन द्वारा सफाई कर्मियों की बड़ी संख्या में नियुक्ति की गई है, फिर भी इस प्रकार छोटे छोटे बच्चे जहां पर भर्ती है, ऐसे वार्ड क्रमांक बाईस एवं तेईस में टॉयलेट का पानी बच्चों के जनरल वार्ड तथा आई सी you ward तक पहुंच रहा है। इस संबंध में चिंता का विषय ये है कि जहां पर बाहर की चप्पल भी नहीं ले जा सकते, वहां पर इस प्रकार बाथरूम का गंदा पानी पहुंचना नन्हे बच्चों के स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है, क्योंकि छोटे बच्चों के लिए जितनी साफ सफाई रखी जाए उतना बच्चों के स्वास्थ्य पे अच्छा असर रहता है। अगर स्वास्थ्य को अच्छा रखना है तो परिसर भी अच्छा होना चाहिए, किंतु अस्पताल के सफाई कर्मचारियों की लापरवाही तथा संबंधित प्रशासन की लापरवाही से इसका खामियाजा छोटे बच्चों के साथ साथ वहां पर मौजूद उनके परिजनों को भी भुगतना पड़ रहा है। अस्पताल में बच्चों के वार्ड तक गंदा पानी जमा हो गया है, जिसकी गंदी बदबू भी आसपास के परिसर में खड़े रहने नहीं देती है। प्राप्त जानकारी के अनुसार टॉयलेट चौकअप होने से ये पानी बाथरूम से बाहर आने का सामने आया है। परिणाम स्वरूप जो परिजन बच्चों के साथ रहते हैं उन्हें भी वहां से कहीं दूर चल के प्राइवेट टॉयलेट में पैसे देकर जाना पड़ रहा है। अब इस पर सवालिया निशान ये उठ रहा है कि कहीं ये सफाई कर्मचारी और प्राइवेट टॉयलेट कर्मचारी की मिली भगत तो नहीं है कि पेशेंट ने पैसे देकर प्राइवेट टॉयलेट में जाना चाहिए। ऐसी चर्चाएं हॉस्पिटल में नागरिक कर रहे हैं। इस ओर जिला सरकारी अस्पताल की अधिष्ठाता मीनाक्षी गजभिये द्वारा गंभीरता से ध्यान देने की मांग परिजन कर रहे हैं। अगर ऐसे ही गंदा पानी बच्चों के एन आई सी यू और आई सी यू तक पहुंच गया तो उनकी जान को भी धोखा निर्माण हो सकता है। इस जमा पानी को देखकर तो ऐसा लग रहा है जैसे जिला सरकारी अस्पताल प्रशासन को बड़ी घटना का इंतजार है। अगर नहीं है तो वो अस्पताल के बाईस एवं तेईस समेत जहां पर गंदगी का आलम है, ऐसे सभी वार्ड में गंभीरता से ध्यान देकर उसकी साफ सफाई हेतु ध्यान देना चाहिए।